Hello everyone, welcome back to our channel Future Study. तो गाइस, इस वीडियो में BA program के स्टूडेंट है सेमेस्टर फिफ्थ के, जो आपने हिंदी सब्जेक्ट ले रखा है, हिंदी अनुवाद व्यवहार और सिद्धांत, ऐसे रेगुलर NCWEB College स्टूडेंट, इसके most important question with answer आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम WhatsApp ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए गाइस कि जो हम इस पीडीएफ के अकॉर्डिंग बात करने जा रहे हैं, इसमें देखिए Most Important 15 Question With Answer की ये पीडीएफ है, जो कि ये क्लासेस के अकॉर्डिंग हम देखें तो हमारी क्लासेस कितनी, ये 10 होने जा रही है। इससे पहले कि हमने 9 क्लासेस अपलोड कर दिए। 9 क्लासेस में हमने आपको 12 से 13 क्वेश्चन Explain कर चुके हैं। तो वो सभी वीडियो आपको सबसे पहले देखनी है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर किसी भी स्टूडेंट को इस पीडीएफ को परचेस करना है तो आपको व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करना है, आपको 50 रुपये में इस पीडीएफ को सेंड कर दिया जाएगा। देखिएगा इस इसमें जो 15 क्वेश्चन है हमने 9 क्लास अपलोड कर चुके हैं एंड 10 क्लास है। इसमें फाइनली आपका ये 15 क्वेश्चन का आंसर आपको कंप्लीट मिलेंगे। तो आप मान चल से मान के चल सकते हैं कि एक जो वीडियो है हमारी 10 मिनट की है, तो टोटल 10 वीडियो हो गई आपके, मतलब 2 घंटे के आसपास हो गई मान के चलिए। तो 2 घंटे के अंदर हमने इस पूरी पीडीएफ को Explain कर दिया है। तो आप इस पीडीएफ को परचेज करते हैं तो 2 घंटे में अच्छे से आप पढ़ के समझ सकते हैं, ठीक है। तो पन, मतलब कि हम कहना ये चाहते हैं कि हम जब 2 घंटे में इस पीडीएफ को Explain करके आपको समझा सकते हैं तो आप खुद से समझना चाहे तो 2 से 4 घंटे में आप इस पूरी पीडीएफ को पढ़ के समझ सकते हैं अच्छे से, क्योंकि ज़्यादा लॉन्ग भी नहीं है। 22 पेज की ये पीडीएफ है जो कि most important question with answer है। किसी भी स्टूडेंट को चाहिए तो व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकता है। तो देखिए सबसे पहले जो हम क्वेश्चन करा चुके हैं एक बार वो भी हम आपको बता देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट दिख रहा है इसका आंसर हमने कंप्लीट करा दिया क्लासेस फर्स्ट के अंदर, ठीक है। तो इसके बाद देखिए क्वेश्चन एक बार दिखाते चल रहे हैं आपको साथ के साथ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसका भी आंसर कंप्लीट है, ठीक है। नहीं देखा देखते जाइएगा वीडियो में, और इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 भी कंप्लीट है, क्योंकि आपको पता है पेपर में जब आएंगे क्वेश्चन तो आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि क्वेश्चन कहाँ से आए, पीडीएफ से आए हैं नहीं आए, वीडियो से आए नहीं आए, इसलिए हम आपको क्वेश्चन दिखा रहे हैं। आंसर तो हम अपलोड कर ही चुके हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 5 भी अपलोड है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो 6 है ये भी अपलोड है। क्वेश्चन नंबर 7 भी अपलोड है। इस वीडियो में जो हम क्वेश्चन कराने जा रहे हैं वो भी दिखाएंगे। 8 क्वेश्चन है, ये सब अपलोड है। 9 क्वेश्चन देख सकते हैं, ये भी अपलोड है आपका। क्वेश्चन नंबर 10 भी हमने कल की वीडियो में अपलोड किया था। अब देखिए लास्ट वीडियो होने वाली है हमारी, क्योंकि आपको भी क्वेश्चन नंबर जो 11 है ये भी अपलोड है। फाइनली यहाँ तक क्वेश्चन अपलोड है। देखिए लास्ट वीडियो होने वाली है। आपका क्वेश्चन नंबर इसमें 12 बच रहा है, क्वेश्चन देख लीजिएगा। इसका आंसर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये देखिए आपको आंसर हम दिखा देते हैं, ये रहा आपका आंसर। इसके बाद आगे का देखिए, ये रहा, तो ये था आंसर इसका। फिर क्वेश्चन नंबर जो ये 13 है इसका भी आंसर आप देख लीजिए। ये क्वेश्चन अभी बचा है आपके पेपर के लिए, हमने Explain नहीं किया इसे।
तो ये दो क्वेश्चन बचे हैं, ठीक है, जो कि इस वीडियो के माध्यम से Explain नहीं किया गया। बाकी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, इस क्वेश्चन का आंसर हम Explain करने जा रहे हैं इस वीडियो में। और इसके बाद जो Most Important क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन नंबर जो ये पंद्रह होता है, इसके अकॉर्डिंग भी वीडियो बन चुकी है कि इसमें जो आपको इंग्लिश या हिंदी का पैराग्राफ या अनुच्छेद कह सकते हैं वो आपको दिया जाएगा, उसको चेंजिंग करने होते हैं। आपको हिंदी दिया जाएगा तो इंग्लिश में करना है, इंग्लिश दिया जाएगा तो हिंदी में करना है। इस टाइप से क्वेश्चन आपके पेपर में बीस से तीस नंबर का बनने वाला है गाइस। तो ये क्वेश्चन की रिवीजन आप अच्छे से करके जाइएगा क्योंकि इसके अकॉर्डिंग हमने वीडियो बना चुके हैं, ठीक है। तो सभी क्वेश्चन हमने अपलोड कर चुके हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर एक बार हम करा देते हैं, बाकी दो क्वेश्चन के हमने आंसर आपको दिखाई दिए, स्क्रीनशॉट लेके कर सकते हैं। तो देखिए बाकी क्वेश्चन के लिए आप पीडीएफ को परचेस कर सकते हैं। अगर स्टार्टिंग से आपको एक से क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक आपको देखने का है और पढ़ने का है, दो घंटे के अंदर हम जब इस पीडीएफ को Explain कर सकते हैं तो आप दो घंटे के अंदर इस पीडीएफ को पढ़ भी सकते हैं। तो ये बात आपको अच्छी तरह से पता होनी चाहिए। तो क्वेश्चन आपका विधि और सृजनात्मक साहित्यिक अनुवाद की समस्या पर विचार कीजिए। आपके पेपर में इसके अकॉर्डिंग समस्या पूछा जाएगा, वो बता सकते हैं। सृजनात्मक साहित्यिक अनुवाद में किस तरह की समस्या आ सकती है, देखिए ऑप्शन में है। फिर इसके बाद आ सकता है जो इसकी विशेषता के अकॉर्डिंग आपको बताना होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं परिचय, तो यहाँ से आंसर स्टार्ट है। अनुवाद की सृजनात्मकता के लिए लक्ष्य भाषा के साथ साथ स्रोत भाषा की विधि विशेष का ज्ञान आवश्यक है, जिसे या जिसका उसे अनुवाद करना है। मतलब कि देखो किसी भी विषय के अकॉर्डिंग आप किसी भी भाषा को चेंजिंग करना चाहते हैं, सबसे पहले आपको ये ज्ञान होना चाहिए कि किसका आपको अनुवाद करना है, किस विषय के अकॉर्डिंग आपको अनुवाद करना है। कविता का अनुवाद करने वाले अनुवादक को न केवल कविता की बारीकी की गहरी समझ होनी चाहिए, बल्कि उसे संवेदनात्मक का भी बोध होना चाहिए। मान लीजिए अगर आपको कविता का अनुवाद करना है तो उसको अनुवादक के द्वारा उसको बारीकी से जानकारी होनी चाहिए कि कविता में क्या क्या पॉइंट इंपॉर्टेंट है, उसको पूरी तरह से अच्छे से जानकारी होनी चाहिए जब भी वो चेंज कर सकता है। इस तरह कहानी, नाटक, उपन्यास, निबंध जैसी विधाओं के विषय में भी कहा जा सकता है। और इसी तरह आप कह सकते हैं कि जो कहानी होती है, नाटक, उपन्यास, इनको भी चेंजिंग करने के लिए बारीकी से जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। जो अनुवादक संबंध विद्या को भलीभांति नहीं जानता वह अनुवाद को सृजनात्मक नहीं बना सकता। मतलब कि जि, जिसे अनुवाद के बारे में अच्छी तरह से पूरी जानकारी नहीं है तो वो एक अच्छे अनुवादक नहीं कर सकता, ठीक है। यह भी ध्यान में रखने की बात है कि अनुवाद को सृजनात्मक बनाने के लिए मूल कृत्य के पाठ में से अनुवादक को एकाधिकार बार गुजरना पड़ता है। मतलब कि जो देखो मतलब आपको किसी भी चीज़ को सृजनात्मक बनाना है, अनुवाद को बनाना है, तो उसके अकॉर्डिंग जो भी उसके कृत्य के अधिकार बार गुजरना होता है, जो भी उसमें बारीकी से होते हैं, जो भी उसकी जानकारी से।
और उस कृत्य को अपने सांस्कृतिक साहित्य परिवेश को बार बार जीना पड़ता है। मतलब कि जो भी संस्कृत के अकॉर्डिंग उसके साहित्य, मतलब कि जो उसके अकॉर्डिंग जो भी आप कर रहे हैं उसको बार बार महसूस अपने अंदर करेंगे जब भी आप उसे Explain कर पाएंगे। कृत्य की संवेदना को चरित्रों के माध्यम से जीते हुए अपने परिवेश और संस्कृति के अनुकूलन उसे बरतने बिना सृजनात्मक अनुवाद संभव नहीं है। मतलब कि अपने अकॉर्डिंग उसको आप एक बार महसूस करेंगे, अपने संस्कृति अकॉर्डिंग, अपने परिवेश अकॉर्डिंग, फिर उसे आप अनुवाद करते हैं, ठीक है, उसके बिना नहीं तो संभव नहीं है। अनुवादक के लिए ये भी चुनौती की बात होती है कि उसे मूल कृत्य से अनुवाद में ऐसे प्रसंगों से बचना होता है जो उनकी केंद्रीय विषय वस्तु में अभिज्ञान में गतिरोध उत्पन्न करते हैं। और एक चीज़ और भी है कि जो अनुवादक होता है उन्हें कुछ ऐसी समस्याओं से भी बचना होता है जो उनके विषय वस्तु के अकॉर्डिंग उसमें आप कह सकते हैं गतिरोध, मतलब कि उसमें बाधा उत्पन्न करते हैं, ठीक है, उनके लिए चुनौतियाँ होती हैं। इसका आगे देखिए, अनुवाद में उन चीज़ों का महत्व अधिक होता है जो कृत्य को उनकी पूरी तीव्रता के साथ संप्रेषित करती है। इस क्रम में अनुवादक को मूल कृत्य की रचना के समय रचनाकार ने मानस और उसकी उस स्थिति में ले जाना होता है जिससे प्रभावित होकर रचनाकार ने उसे रचने को संभव किया। मतलब देखो, जो भी अनुवाद के अकॉर्डिंग आप जो भी चीज़ करते हो उसका महत्व बहुत ज़्यादा होता है। और इसमें ये भी बताया जा रहा है कि किसी भी अनुवाद को करने के लिए उसकी रचना के अकॉर्डिंग उसको जानकारी होनी चाहिए, उस स्थिति में ले जाना चाहिए जहाँ से वो प्रभावित होता है और रचनाकार होता है, संभव बनाया जाएगा। जब तक अनुवादक रचनाकार के उस समय को चरित्र, स्थिति को और परिवेश के अनुकूलन उसे मानसिक बोध को जानने और जीने का प्रयास नहीं करता, तब तक सृजनात्मक अनुवाद की केवल कल्पना ही की जा सकती है, उसका होना सिद्ध ही होता है। मतलब देखो, किसी भी चीज़ के अकॉर्डिंग आप उसकी कल्पना ही कर सकते हैं। जब तक आप उसे पूरी तरह से अपने अंदर, अपने चरित्र के अंदर उसे परिवेश नहीं करेंगे, जब तक आपको ऐसा लगेगा कि जो मानसिक बोध होती है ना, उसको जानने के लिए आपको सिर्फ उसका जो क्या कल्पना के अकॉर्डिंग ही आप उसे समझ सकते हैं, ठीक है। इसके आगे देखिए, इसके बाद देखिए सृजनात्मक साहित्य अनुवाद की विशेषता। विशेषता के अकॉर्डिंग भी पॉइंट था, आपने ऊपर देखा ही था। देखिए, सृजनात्मक साहित्य के अनुवाद के लिए यह भी आवश्यक है कि हम उनके तरीके, पक्षों और जानने का प्रयत्न करें। साहित्य से अनुवाद के संबंध और उसे अत्यधिक मौलिक बनाने के कतिपय बिंदुओं पर विचार करने के बाद ये हम कुछ ऐसे पहलुओं पर विचार करेंगे जिसका समाधान किए बिना सृजनात्मक साहित्य का अनुवाद दूर की को, कोड़ी लगता है। मतलब देखो, यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो भी आपके पक्ष होते हैं, तकनीकी होती है, उन सबको आपको सबसे पहले जानना चाहिए किसी भी अनुवाद के अकॉर्डिंग विशेषता, ठीक है। और उसके मौलिक जो अधिकार होते हैं उनके बारे में भी, उनके बिंदुओं के बारे में जानना चाहिए। और जो किसी भी चीज़ का जो समाधान होता है साहित्य के द्वारा ही किया जा सकता है। अगर नहीं करेंगे तो उसके जो आपको लगेगा कि दूर की कौड़ी, मतलब बहुत ही दूर है, आपके बस की नहीं है। इसके आगे देखिए, इस दृष्टि से देखते, देखने पर सहज ही हम अनुवाद के क्रम में आए मुहावरे, लोकोक्ति, अलंकार, छंद तथा रचना में भाषिक लय और आत्मसत्ता करना पड़ता है। तो देखो इस, इसी दृष्टि के अकॉर्डिंग आप देखा जाए तो जो मुहावरे होते हैं, लोकोक्ति, अलंकार, छंद होते हैं, इन सब का अकॉर्डिंग आपको इनकी जानकारी होनी चाहिए। इस प्रक्रिया से सफलतापूर्वक गुजरकर ही हम ऐसे अनुवाद करने में सफल हो सकते हैं जो मूल रचना का आस्वाद दे सकता है। मतलब कि देखो इन सारे चीज़ों से आप गुजर कर ही आप सफलता की ओर जा सकते हैं, जिससे आपको ये लगेगा जो भी आप रचना कर रहे हैं, किसी भी चीज़ का अनुवाद करते हैं, वो एक सफल है और उसका अंदर स्वाद भी है। कह, कहना ना होगा कि इसे अनुवाद लक्ष्य भाषा की अपनी रचनाशीलता को उपस्थित कर पाने में सफल। देखो तो इसके अकॉर्डिंग आप सफल हो सकते हैं लक्ष्य भाषा में, अगर ये आपने कार्य कर लिया तो ये सफल हो सकता है और इसको कहने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो गाइस ये विशेषता के अकॉर्डिंग आप देखिए आपका पेपर में आ सकता है सृजनात्मक साहित्य और अनुवाद की समस्या, तो उसको अकॉर्डिंग देखिए। साहित्यिक अनुवाद की सबसे बड़ी कठिनाई विभिन्न विधाओं में निहित अंतर की है। मूल रूप से सारी विधियाँ की प्रकृति भिन्न होती है, इसलिए अनुवाद के लिए अलग-अलग विधियों की कृत्य को अलग-अलग ढंग से बरतना पड़ता है। मतलब देखो जो साहित्य है और प्लस अनुवाद है उनमें बहुत सारी विभिन्नताएं होती है, कोई भी एक जैसा नहीं होता। जैसे उनकी सारी विधियाँ होती है उनके अकॉर्डिंग जो प्रकृति भिन्न होती है। जो अनुवादक होता है इन विधियों और कृत्यों को अलग-अलग ढंग से अपने अंदर बरतता है, मतलब अपने अंदर समझता है। उदाहरण के लिए उपन्यास का अनुवाद उसी तरह नहीं हो सकता जिस तरह एक कहानी संकलन का। मतलब देखो उदाहरण के अकॉर्डिंग जो उपन्यास होता है उसका अनुवाद जैसा हम करते हैं उस तरह हम कहानी का नहीं कर सकते, सबका अलग-अलग तरीका होता है। ठीक इसी तरह एक निबंध संकलन और नाटक अनुवाद में गुणवत्ता अंतर है। मतलब जो निबंध है प्लस नाटक है, इन दोनों में भी काफ़ी चेंजिंग है, काफ़ी अंतर है। तो आलोचना और वैचारिकता लेखन ने के अनुवाद में भी मूलभूत अंतर है। तो जो उसकी आलोचना के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, वैचारिकता उसमें भी दोनों में अंतर देखने को मिलेगा। साहित्य अनुवाद के अपने प्रतिमानों के साथ इन विधाओं के अंतर को समझते हुए यदि यदि अनुवादक संचेत हो और मनोयोग्य से अनुवाद कार्य में प्रवृत्त हो तो कोई मुश्किल नहीं, वह इसमें सफल ना हो सके। देखो अगर अनुवादक होता है जो करना चाहता है अपने अकॉर्डिंग वो पूरी तरह से वो कार्य कर रहा है, उसको अकॉर्डिंग मनोयोग्य हो, मतलब वो संचेत हो, तो उसको लिए कोई भी मुश्किल नहीं है कि इसे सफल ना कर सके, मतलब वो सफल कर सकता है। ठीक है गाइस, तो ये कुछ पॉइंट थे जो इसकी समस्या कह सकते हैं या कुछ विशेषता के अकॉर्डिंग या परिचय या इसी के अंदर आप विशेषता के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो देखिए फाइनली ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। इससे पहले के दो क्वेश्चन के स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा और ये क्वेश्चन हमने करा दिया। तो, तो ये जो पीडीएफ है कंप्लीट हमने करा दी। तो आपके एक से दस क्लासेस के अंदर पूरी पीडीएफ कंप्लीट है। ठीक है, तो कल आपका पेपर है, तो एक से दो बार प्लेलिस्ट को ओपन कीजिए और पूरी वीडियो दोबारा से रिपीट कीजिए, देखिए अच्छे से समझिए कि आपको एक एक पॉइंट क्लियर होना चाहिए।
नहीं तो आप एक काम कीजिए, इस पीडीएफ को परचेज कीजिए और आप पीडीएफ को कम से कम एक से दो बार अच्छे से पढ़िए, समझिए। दो घंटे के अंदर आप इस पीडीएफ को पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको उसके साथ समझना भी होगा। तो पढ़ के समझ के आप मुश्किल से तीन से चार घंटे में इस पीडीएफ को पढ़ के समझ सकते हो और आप पेपर में क्वेश्चन आए तो आंसर लिख सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिएगा। Thank you.